नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और एक अलग विषय पर बात करने वाला हूं और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। दोस्तों UPSSSC में एक अभी <clears throat> फाइनल रिजल्ट जारी हुआ है वीडियो 2018 का, जिसकी दोबारा परीक्षा हुई थी जून 2023 में। तो इस परीक्षा को होने के बाद, यानी कि आज से लगभग एक साल पहले, एक छात्र को मैंने एक बात बोली थी और उस छात्र का आज यानी कि दो दिन पहले रिप्लाई आया है, एक दिन पहले। तो बात क्या है वो मैं आपको सबसे पहले दिखाने वाला हूं। दोस्तों ये है वो पॉइंट जो मैंने बोला था लगभग एक साल पहले इस छात्र को, और इस छात्र का नाम है अमित मान, ठीक है। तो इन्होंने मुझसे पूछा था कि भाई पैट 2023 के एग्ज़ाम से पहले वीडियो की फाइनल कट ऑफ बता देते, क्योंकि मेरे 26 की सेकंड शिफ्ट में 208 नंबर बन रहे हैं, पता नहीं फाइनल सिलेक्शन होगा या नहीं, प्लीज़ भाई रिप्लाई ज़रूर करना। तो ये लगभग एक साल पहले इन्होंने मुझसे पूछी थी ये बात और ये कमेंट किया था, ठीक। अब इसका मैंने तभी रिप्लाई दिया था कि 100% होगा आपका सिलेक्शन और इस बात का स्क्रीनशॉट लेके आप रख लो। अमित जी आप मुझे और मेरी बात को याद करोगे, ये चैनल किसी फ्रॉड इंसान का नहीं है और इस इंसान ने भी 4 गवर्नमेंट एग्जाम्स क्लियर किए हैं और UPSSSC का अच्छा खासा अनुभव है। बस असली बात यह है कि मुझे औरों की तरह अपनी तारीफ़ का नंगा नाच करना अच्छा नहीं लगता। बाकी कभी इस चैनल पर सामने आकर अपने बारे में ज़रूर बताऊंगा और बाकी आपका सिलेक्शन तय है, ठीक। हाँ, कुछ जानकारी कभी-कभी गलत हो जाती है और उन्हीं बातों को लेकर कुछ छात्र गलत कमेंट करने लगते हैं। बाकी आप प्रसन्न रहिए और मिठाई बांट दीजिए। ये बात इनको मैंने लगभग एक साल पहले इस कमेंट के माध्यम से बोली थी। अब जैसे ही वीडियो 18 का अंतिम परिणाम जारी हुआ, इनका मेरे पास मेल आया। वो मेल क्या है वो आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों ये है वो मेल अमित मान जी का, ये रहा, ठीक है। और ये मेल इन्होंने मुझे किया है 14 सितंबर को, ठीक है। आप देख सकते हैं 14 सितंबर को सुबह 10:36 पर इन्होंने मुझे ये मेल किया है और इन्होंने ये बोला है कि जो आपने बोला था वही हुआ ब्रदर।
ठीक है, तो देखिए इनका सिलेक्शन इसमें हो चुका है और आप देख सकते हैं जो बात बोली थी वो हंड्रेड परसेंट सही साबित हुई। इनका स्कोर जितना था इस शिफ्ट में, उस शिफ्ट के हिसाब से इनका सिलेक्शन हो चुका है और इनको मेरी तरफ से और मेरे चैनल की तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ। आपका भविष्य उज्जवल हो, मैं ऐसी कामना करता हूँ। दोस्तों, मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि आपके किस शिफ्ट में कितने नंबर थे और कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन हुआ है। छब्बीस की फर्स्ट, छब्बीस की सेकंड, सत्ताईस फर्स्ट, सत्ताईस सेकंड। अपनी शिफ्ट ज़रूर बताइए ताकि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया का सही सही अनुमान लग पाए कि आपका किस शिफ्ट में कितना नंबर था और आपका हुआ कि नहीं हुआ। ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अमित मान जी का हो चुका है, ठीक है। तो देखिए, प्रयास यही रहता है कि आपको हमेशा सही जानकारी दी जाए, कभी भी आपको भ्रमित ना किया जाए, ठीक है दोस्तों। और आगे भी यही प्रयास रहेगा कि आपको हमेशा सही जानकारी प्रोवाइड कराता रहूं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए।